वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं जो TVH और ट्रिपल एस के बीच सेकंड मैच होगा I S L T ten का, इसके बारे में। ये वाला मैच फर्स्ट जो टी टेन का मैच था उसमें क्या है आपको मालूम होगा, हालांकि अभी वो लाइव चल रहा है और उम्मीद करेंगे कि वो वाला मैच हमारे लिए बहुत गजब का जाए जो मैंने आपको टीम दी थी, क्योंकि हमारे पास दो ट्रम्प कार्ड थे जिसमें ताहज बहुत ही रेयर सेलेक्टेड और जो के पेल्टियर था बहुत गजब प्लेयर है। अभी जस्ट इसको मौका मिलना चाहिए, बैटिंग आनी चाहिए, बस बैटिंग आती है, देखना क्या कमाल करेगा। स्टेट्स मैंने शेयर नहीं किए थे क्योंकि अगर मैं शेयर कर देता तीन मैच में लगभग 145 कुछ रन से ओपनर प्लेयर है, ओपन तो शायद नहीं करे, चौथे पे आना चाहिए, तो देखते हैं। बाकी देखिए ये वाला जो मैच है ना जिसकी अभी आप वीडियो देख रहे हो, काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच है और इसमें आपको काफ़ी शानदार आपको कॉम्बिनेशन बनेगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो में आपको सब पता लगेगा कि दोनों टीमों की तरफ से कौन आ, कब बैटिंग करेगा, कौन डेथ में बॉलिंग करेगा, कौन कितना इंपॉर्टेंट है, सब मैं आपको वीडियो में बता दूंगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जो यूजर्स ऐसे हैं जो पहली बार इस चैनल पे आए हैं, सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे लाइक जरूर करें एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात टेलीग्राम से जरूर ज्वाइन हो जाए, बिकॉज जो फाइनल टीम होगी ना, आपको मालूम ही होगा अभी भी जो फर्स्ट मैच था उसमें एक दो प्लेयर थे जो नहीं खेले थे, जो टीम में थे मेरे। तो ऐसे ही अगर वीडियो वाली टीम में कोई प्लेयर नहीं खेलता है, ठीक है, और कोई नया प्लेयर जिसका स्टेट्स वीडियो में नहीं है, तो उस केस में आपको मैं जो टीम होगी और जो स्टेट्स होगा वो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर करूंगा। मैंने लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो जो भी यूजर्स ऐसे हैं जो वीडियो देख रहे हैं लेकिन टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा। सो गाइस यहाँ से हम बात करते हैं मैच के बारे में। ऑलरेडी मैं आपको बोल चुका हूँ ये सेकंड मैच होगा और ये वाला मैच फर्स्ट मैच के कंपेयर में काफ़ी ज़्यादा सही है। वेन्यू का सिंपल सा सीन है, देखिए अभी पहला मैच जो चल रहा है ना उसमें आपको सारी कंडीशन पता लग जाएगी कि हो क्या रहा है। वैसे यहाँ पे मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छी बैटिंग होती है, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि एटलीस्ट इसमें भी एक अच्छी बैटिंग होगी और दोनों साइड अच्छे खासे हीटर्स भी अवेलेबल है, तो उम्मीद करता हूँ एक अच्छी बैटिंग होनी चाहिए। उसके अलावा दोस्तों यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ जो प्लेइंग इलेवन है ट्रिपल एस की, तो मोस्टली यहाँ से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे कासिमिर बेंजामिर बेंजामिन, जिनके 10 मैच के अंदर लास्ट के 10 मैच में दो सौ इकतीस रन है। और ये जो है ओपनिंग करेंगे स्टीफन पास्कल के साथ, जो कि एक ऐसा प्लेयर है जो बैटिंग भी करेगा और बॉलिंग भी करेगा। इसका मतलब है कि ये बंदा आप सीधा कैप्टनसी में लेके जा सकते हो, क्योंकि खतरनाक हीटर और स्पिन बॉलर, और स्पिन बॉलर यहाँ पे हमेशा एक मैच में नहीं हमेशा अच्छा करते हैं, तो ये चीज़ ध्यान रखना। वन डाउन आएंगे जैसन पेरिस, जिन्होंने आठ मैच में एक सौ चौंसठ रन बनाए हुए बैटिंग से और वहीं पे दो विकेट इनके नाम। अभिषाई इटेनी है, नौ मैच में सात विकेट और अट्ठानवे इनके रन से। आफ्टर दैट आएंगे के लेविस, ग्यारह मैच में एक सौ इक्कीस रन दो विकेट। एक बात ये ध्यान रख के चलना, इनका जो अभी आप लोग बैटिंग ऑर्डर देख रहे हो ना, मतलब कई तो अंडर नाइनटीन के प्लेयर्स हैं जो अंडर नाइनटीन के मैचेस होते वहाँ के प्लेयर हैं, कई प्लेयर अलग अलग टीम से थे, तो इनका बैटिंग ऑर्डर हो सकता है चेंज हो जाए, क्योंकि जो फर्स्ट मैच अभी खेला जा रहा है ना उसमें भी जूनियर हेनरी ओपन कर रहा है, जबकि हेनरी ओपनर है ही नहीं।
तो हो सकता है बैटिंग ऑर्डर में चेंजेस हो जाए, बाकी मोस्टली नहीं होगा। जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, हाई चांसेज है कि यही होगा, और हाई चांसेज ये होगा जो मैं बॉलिंग अटैक आपको बताऊंगा वही बॉलिंग करेंगे। बिकॉज देखिए मैं आपको जिसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है ना वो चीज़ बताता हूँ, तुक्के वाली चीज़ मैं नहीं बताता हूँ, ठीक है। तो मे भी चेंज हो जाए बैटिंग ऑर्डर, बाकी जो है मतलब हाई चांसेस जि, जिस चीज़ के है वो मैं आपको इन्फॉर्म कर दिया हूँ। एंड के लेविस के बाद आएंगे यहाँ से डी रोल, जिनके छः मैच में चार विकेट पैंतालीस रन। शेन श्लिंगफोर्ड है, नौ मैच में आठ विकेट इनके। एड्रियन मैथ्यू ग्यारह मैच में नवासी रन दो विकेट। उसके बाद आएंगे सेड्रिक, नौ मैच में आठ विकेट और तीस रन। रेड हेड आएंगे जिनके बारह मैच में बीस विकेट है और ये बंदा एक विकेट टेकर बॉलर है। एंड उसके बाद आएंगे कैशवन विविले, बारह मैच में तीन विकेट। अच्छा एक चीज़ मैं आपको इनकी बताना चाहूँगा कि बंदा bowling most of the matches में दो ओवर करता है, ठीक है, और उस बट बॉलिंग तो करता है लेकिन मेनली क्या है ना, इनको विकेट ही नहीं मिलता है। बॉलिंग करता है और दो ही ओवर करता है। लास्ट के मतलब दो से तीन मैच में आप जाके देखोगे ना, हर मैच में दो ओवर करता है लेकिन विकेट इनको मिलता नहीं है। तो अच्छा बॉलर है बट आप थोड़ा सा रिस्क लेके चलना है इस पर, ठीक है। कैशमर विविले ओपनिंग करेंगे शेन के साथ, वहीं पर डेथ ओवर्स में रेड हेड आएंगे सेड्रिक के साथ। सेकंड टीम है वीवीके की टीम यानी वैली हाइकर्स की टीम, यहाँ से गिड्रोन पॉप जो कि ओपनिंग करने चाहिए मोस्ट प्रोबेबली शेरलोन जॉर्ज के साथ। वहीं पे वन डाउन आएंगे केविन जेम्स, सेकंड डाउन आएंगे रिक जेम्स, फिर आएंगे केल केबी एंड आफ्टर दैट आएंगे जेमी जेम्स। ये एक अच्छा बॉलर है, हालांकि विकेट इसको भी जैसा भी मैंने आपको बताया था ना यहाँ पे कि कैशवन विविली को बॉलिंग तो मिलती है लेकिन विकेट नहीं मिलता है, वही काम जेमी जेम्स का होता है। बॉलिंग अच्छी करता है लेकिन इसको भी विकेट नहीं मिलते हैं, लेकिन ये बॉलिंग उससे कहीं ज़्यादा बेस्ट करता है, ठीक है। उसके बाद आएंगे ऑडीमियर, जिन्होंने लास्ट के इनके पाँच मैच में दो विकेट हैं। एलेक्स एंटोनी है और ये खतरनाक प्लेयर है, मतलब गेम चेंजर प्लेयर मान के चलिए आप इस प्लेयर को। उसके बाद आएंगे एल्टन मार्क, तीन रन जीरो विकेट बारह रन दे के, फिर तीन रन फिर उन्नीस रन। फिर आएंगे यहाँ से डिलेनी अलेक्जेंडर और ये मेन बॉलर है और ये मेन बॉलर के साथ साथ ये ऐसा बॉलर है जो कि लगभग मैक्सिमम मैचेस में विकेट निकालता है और इम्पॉर्टेंट भी है, ठीक है। उसके बाद कायरोन फिलिप है, ओपनिंग करेंगे कायरोन फिलिप डिलेनी अलेक्जेंडर के साथ, वहीं पे केल के भी डेथ ओवर्स में आएंगे एलेक्स एंटोनी के साथ। सो गाइस ये दोनों टीमों की मोस्टली वो प्लेइंग इलेवन है जिसमें प्लेयर्स के खेलने के चांसेज बहुत ज़्यादा हाई है। अब इसके अलावा जो टीम है, जो टीम मेरी इस मैच के लिए रहेगी वो मैं आपको बता देता हूँ। जो चेंजेस होंगे टीम के अंदर वो इन्फॉर्म मैं कर दूंगा। वीडियो में आपको मैंने मतलब देखिए सारी वो जो डिटेल्स होनी चाहिए मैच की इंपॉर्टेंट वो इन्फॉर्म कर दी है। आप अपने अकॉर्डिंग भी यहाँ से टीम रेडी कर सकते हो क्योंकि इन्फॉर्मेशन गलत नहीं है, इसकी मेरी गारंटी है और कोई गलत निकाल नहीं सकता है, ठीक है। तो अभी बात आ जाती है डेमो टीम की, तो वो आप लोग देख लो जो चेंजेस होंगे टीम में, या तो मैं Cricwins पे दे दूंगा या फिर अपना मेन चैनल तो है यहाँ पे दे दूंगा, तो ठीक है। तो ज्वाइनिंग लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ज्वाइन कर लीजिएगा।
सो गाइस देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन के अंदर बेंजामिन सबसे बेस्ट है, इसीलिए मैंने इन्हीं को पिक किया हुआ है। देखिए आर जेम्स भी है बट ये वही प्लेयर है जिसने लास्ट के चार मैच में केवल जो है ग्यारह रन बनाए। तो मुझे नहीं लगता है कि आपको इनको लेना चाहिए, ठीक है। एंड जो ए मैथ्यू है ये भी उतने कुछ इफेक्टिव प्लेयर है नहीं, आप चाहो तो बिल्कुल ले सकते हो, लेकिन इनके ग्यारह मैच में नवासी रन है ग्यारह मैच के अंदर, और बैटिंग भी डाउन है। बैटिंग सेक्शन मैंने जिन तीन प्लेयरों को लिया है, पॉप ओपनिंग करेगा जॉर्ज के साथ, के भी ऑलराउंडर प्लेयर है। बाकी अदर कोई ऑप्शन इनके पास अच्छा है भी नहीं जो हम ले पाएँ ऑलराउंडर सेक्शन में। बस मुझे एक थोड़ा सा जो दिक्कत है ना वो है श्लिंगफोर्ड को मैंने ड्रॉप किया, और देखिए रीज़न भी है, मैंने एस डेस्कार्ट्स को लिया है जो डेथ में आता है और विकेट टेकर बॉलर है डेस्कार्ट, ये चीज़ आप ध्यान में रख के चलना। तो डेस्कार्ट को सिलेक्शन केवल इनका आठ परसेंट है, आप चाहो तो इनके साथ जा सकते हो, लेकिन इनकी टीम में ऑलरेडी मेन स्पिन बॉलर जो है ना, मतलब जिनके चांसेस बॉलिंग के ज़्यादा है, हालांकि ये भी मेन बॉलर ही है, इसमें कोई डाउट है नहीं, बट मुझे डेथ बॉलर ज़्यादा मतलब इफेक्टिव लगते हैं और फिर सिलेक्शन काफ़ी लेस है। तो अगर आप चाहो ना, जैसे बॉलिंग में लाइकली आपने ड्रॉप कर दिया, जेम्स को कर दिया और यहाँ से स्लिंगफोर्ड को ले लिया, कोई इशू नहीं है, बिल्कुल ले सकते हो। बाकी मैंने नहीं किया है, जो जो जे जेम्स है अच्छा प्लेयर है। तो ये मेरी डेमो टीम इस मैच के लिए स्मॉल लीग की है। एंड वीसी के बेस पे आप बेंजामिन आपके पास बेस्ट है, अलेक्जेंडर डी अलेक्जेंडर ऑलराउंडर में जो सेक्शन में प्लेयर है ये भी बेस्ट है। टीम अगर पहले बॉलिंग करती है पास्कल की, देन ये भी बेस्ट है, क्योंकि इसको आप एज ए ट्रम्प के रूप में तो लेके चल ही रहे हो, तो एज ए वीसी भी बना सकते हो, या तो वन साइडेड आप जीतोगे या ओपोनेंट जीतेगा, सिंपल सा लॉजिक है। तो मैंने जिनको बनाया उनकी पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है परफॉर्मेंस की। पॉप अच्छा प्लेयर है, बॉलिंग भी करता है, मतलब चांसेस रहे रहे ये ध्यान देना, बट करता है बॉलिंग, और ये तो इससे बेस्ट तो कोई कैप्टन हो ही नहीं सकता है, तो ये चीज़ ध्यान देना। बाकी जो चेंजेस होंगे टीम में वो फिर मिल जाएंगे टेलीग्राम पे, ठीक है। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट।